अध्याई इको तेर रेवा मानो लाडिलो गंगा माने धेर आप वा आनद एमने आव्यो ना करितेर दीखी गंगा दीव्ये रेवा तणो सुपूत्र खड़ खड़ ना देह रखने व्यक्त करती तत्र अवदुत जीपन भाव थी जोडी बनने हात अनन्त श्रत्धा भाक्ति थी बंदे गंगा मात ब्रम्हा जीना दीव्यहा का मंडल थी एम पवित्र जल प्रवाहा छल क्यों वेगे एम ब्रम्ह लोक थी नीकल्यो वेहतो दीव्य प्रवाह आविगयो वै कुंठ मा परम्प वित्र वाह भगवान श्री विष्णू तणा चरण पखाली एह स्वर्ग लोक मा वही रयो पावन कारी जेह भगिरत जीना तप थकी उनीत दीव्य प्रपात रुत्वी पर पड़ता जीले शिर पर भोलानात आशो तोश नीजटा थकी अलक नंदा मात निकड़ा जग उत्थारवा जै जै गंगा मात अव दुत्जी ए भाव थी गंगो दगनू थेम पान कर्यूं ए स्नान कर्यूं थया प्रसन मन थेम आर्य निवासना उगमना जरुखे बैसी एम कला को सुधी रंग हा धारी है ये प्रेम मा गंगाना पुनीत ने त्वर्त प्रवाहने वाह नयन भरी भरी निरखता अंतर अति उच्छा ओम्गुरू ओम्गुरू अमधूता तुहियों तुहियों शीदन्ता सेवा मा अवधूतनी त्याहता जणचार धन्य धन्य सदवागिये सेवा मा रहनार रतिलाल दाक्तर एक डभान ना रहनार व्यवसाय दाक्तर पन शुद्ध अचार पाणनार कष्ट वेठीने भाव थी अवधुत आग्ण्या प्रमान रेवा मानी परिक्रमा करी हती तुजान अति शुद्ध आचार ने तनमन अति पवीत्र श्रद्धाथी सेवा करे सदगुरुनी जोत अत्र आवा शुद्ध पवीत्र ने शुद्ध अचारी वीप्र अवधुतनी तहना अत्मा सेवा करता ख्षिप्र वीजा कमू बेन हा परम पवित्र भाक्त अंतर भाव भर्यू अने सेवा मही आसत सोजीत्रा मुल गाम पण रहे वडोद रामाई अलका पुरी निवास छे सदगुरु भजे सदाई त्रीजा अतिलक्ष्मी बहेन ने साथे जिमनलाल पतीजे अतिलक्ष्मी तना रहे वडोद राहाल बन्ने पति पत्नी अहा अवधुत जीना जान परम भक्त छे रंगना सेवा रत रहे मान चारे भक्तो जोति हां रही ने हरी द्वार विद विद रीते रंगनी सेवा करे अपार एक दिवस्त्या आविया मुंबई थी जे आम रस्ती नारेश्वर्ह तणा जय देव भाई छे नाम पत्नी भारति बेन जे अत्यंत श्रत्थावान बन्ने ने सत्कुरू प्रति आवभक्ति पहुमान जय देव भाई जो रंगने प्रार्थेत्या बहु पेर गुंज जाता है गुरो मुंबई आवो घेर पवित्र पगला आपना पदरावो करिमेर दन्य थैश गुरू वरा अर्पो कृपानी सेर भाव जोई बोल्या प्रभू गुंज जैश जो एम तो मुंबई मातम घरे रात रही शेक तैम आविसमी तारीक पजी खबर आपु के तुल्त बेटि किट पण कुंज नी ले जो राखी सुल्त जैदेव भारती पामिने है ये आश्वासन हरित वारती विदाय हा थै गया ते दन्द अलक कहे सुन शीष तू जैदेव भाई ने एम अवदुत लीला नाखना परचा थया ता देम सूरत पासे मनू मोता नामे गाम परमभक्त पीता हता तारा शंकर नाम तारा शंकर नो अहा भक्ति भाव जोई आम सद गुर्णो मोता मही धयो हतो मुकाम तोए जाग्या नाहता जैदेव भाई ना जान श्रत्था भक्ति दिल मही अवदुत प्रत्ये मान एक दिवस जैदेव भाई मोता आवा एम निकल्या मुंबई थी अहा रेल विद्वारा तेम रुपिया बच्ची सो पुरा भरेली थेली एक साथ हती देची वाट थी मू की पाटिये छेक आवी गयूं क्या तो अहा बार डोली स्टेशन जैदेव भाई उतरी गया सामान सहतत चन रुपिया नी थेली अरे रही गई गाडी माए मोता गाम गया पछी खबर पड़ी एत्याए ठेली गई रुपिया गया दूख तो अंतर थाई गरवूं एनूं केम जो नोह तो कोही उपाई आ मलक माजे गयू मले न कदिये क्याए प्रसंग बगडशे मानिने कयू न कोईने त्याए अवदुत जी ए जोकरी लीला त्या अदबूत श्रत्था जाके युवाननी एवु गोथ व्यूतूत सुक्त संसकार भक्तना पित्रुदत जी उर्माई मोहरी उठ्या अन्य दिन पूजन मही जोत्याई बेठा पूजन काज जया जैते उभाई ते बार भूसावण थी आवियो पोलिस के रोतार अहीनी पोलिस ने अरे तमारी थेली एक मणी छे माटे खातरी आपीने अही छेक लई जाओ परात ए वाच ताए वोतार जैते उभाई ना रुदय माँ व्याप्यो हर्ष अपार क्रुत अग्यता थी रंगना चरणे वारंवार वंदन करी अवधूतनों पोकारे जयकार रुपियानी थेली मही नोंद पोथी माचान सरनामू मोतातनू लख्यू हतू हामान थेली मलता पोली से ए सरनामे एम तार करीने एमने बोला व्याता तेम थेली मली रुपिया मल्या थयो हर्ष अपार एकी अवाजे रंगनों बोला व्यों जैकार एक समीय अवधूतनों मोतामा मुकाम जय देव भाईना पतनी जे भारती बैन छेनाम एमने शुब संकल्प हा कर्यो निज्मन नीमाय काले भिक्षा बनावी ने जमाडू सद गुरुराय पूछे पछी अवधूतने शुखाशो गुरुराज आपको होते वानगी बना विदव हुँ आज वर्ती बोल्या श्री गुरु मने न इच्छा काई तू बना विश्टे जमीश बधू जैश हुखाई भारती बैन वहला उठ्या करिने मंगल स्नान शुत्रेश मीवास रहा अंगे करी परिधान खूब पवित्र ताथी अने चिवट राखी एम विविद प्रकार निवान कियों बना विधरी प्रेम शाक पाक ने रायता मा खळ रोटनी एम सरस केसर केरिनों रसकाढ्यों हातेम आजे गुरुजी माहरा घेरे जमशे जान दन घडी धन दाहरों अरक भेर हेम मान थाड मुक्यों बहु भाव थी सद गुरु सामे तेम भारती बेन तो रुदाय थी प्रार्थे खावा तेम अलग कहे सुन बाल तू प्रभुए शूकर्यु त्याई कारेला नू शाक पधू ना क्यों रसनी माय मधूर रसमा भेल व्या कारेला कटु जैर मिश्रण बारा बार जो करे चोडीने सुपेर पछे गट गटा भी गया आखी वाड की जट रुपती ना ओड कार सह गोल्या जै गुरुदात ओम गुरु ओम गुरु अवधूता तुही ओम तुही ओम शीदर्ता भारती बेन तो सब थै जोई रया तेवार शू बोले अवधूत नो अवण चंड वहवार स्वाद जीत्यों हाजे मने लागे बधू सरस कारे लाके आमररस पेट नुभारू बस देहट कावी राखवा खाता संत सुजान लेपाएना स्वाद मा भले होय मिष्टान अवधूत भूख्यो भावनो स्वादे रुचिन लगार एटलू समझता भात नो आये बेडो पार एवाजय देव भाईने भरती बैनने त्याए आपी संतोष बेउने प्रेमे कर्या विदाए नूतन साधु संतना रंग करे दर्शन धन भोजन अपावीने सोहने करे प्रसन गरिब भिखारी रोगीने भोजन वस्त्रो एम दक्षिना पात्र अपावता अवधुत जी धरी प्रेम पतियाने जमाडिया भर पेट मिष्टान भुख्याओने त्रूत कर्या धरी भाव भगवान हर की पेडी पर जई भूख्याओने तमाम शाक रोटली जमाडिया पेट भरी भरियाम सरसर वित्यो समायने कार्तकवदी एम चौदस नो आवी गयो गोजारो दिन तेम आज सवार्थी सांज सुधी हाती चौदस खास सांजे सात पछी अहा थाती हती अमास प्रातह काल आज हा करियू गंगास्नान त्यार पछी सद गुरु वरे धर्यू धीर थी ध्यान ओम गुरु ओम गुरु अम गुता तुही ओम तुही ओम स्रीदर्था आज सवार्थी शरीर मा हतो सामान्य ज्वर्ण स्नान समेरती भाईने पड़ी हती खबर्ण यत किंचित विक्षाल दी पची कर्यों आराम बराबर बेवागता बेठा पूरन काम भक्तो सहवी तड़ाईने वातो करताएं बोल्या श्री अवधूत जी सहज भावेतें चाती मां अमुन्जन कई धीमी धीमी थाई एकाद वानती थाए तो तुर्द बंद थै जाई सुनी रती भाई एक यूं मींधल घसिने एम पाणी लो तो जरूर एक वानती थाए तेम वानती था ताँ छाती नी मुझवन था शेबंद माटे हूं मींधल तणों अमना करूं प्रबंद एम कही रती भाई ए मींधल नीत पास करवा मालस मुकली बेठा सद गुरु पास ताकर पासे बेशिने नाडी जोवा जाई या तो हाथ खेची लई भोल्या सद गुरु राई कशुय थयू नथी मने नथी थवानों काई शाने तमे बधारे चिंता करो छो आई एम कही ने सद गुरु काढी मोतो अवाज बातो उच्ज स्तर नी करवाला ग्या आज साहो संतो देशना वड़ी धर्म समाज सवना समन्वय तणी केवी जरुर छे आज बातो उचा स्तर नी उचा स्वर्थी एम करवाला ग्या सद गुरु छे थिन आवे वहें करवाला ग्या सद गुरु करी रया जेवात एतो सवने माट हा छेली हती साक्षात बातो करवी बंध करी शनभर्त्या गुरु राय आखो मीची कहन हा उतर्या धान मत्याय थोड़ी वार पछी अरे खोली कमल नयन ताक्तर रती भाईने उची रया भगवन केट लो समय थयो अने ताक्तर बोल्यावान सवा आठ घटि अंत्रमा थया छे भगवान आख बंद करी अहा ओम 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 उच्चार उचे थी हा करी रया सद गुरु जगदाधार थोड़ी वार डुबे रया ध्यान माही गहन त्यार पछी बहु शांते थे उगड़्या दीव्यनयन अने पुछ्यूरती भाईने किटलावा ग्याध्य साडा अठ थया प्रभु बोल्यादाक्तर सद्य दीव्यनयन अव धूतना धली रया पलवार ओम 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 नो कंठ थे धयो मदुर उच्चार पल भर दीव्य समाधिमा दूबी रयानयन दीव्य शांति प्रसरी रही चोगम त्यातक्षन चोगम दीव्य प्रकाश हा प्रसर्यो और रामाई दीव्य सुगंधित लहर हा अनुभवता सोग्याई अकथ्य दीव्यानन्दना निरजर जरतात्याई बैठेला सवभातना भाव भिजवताजाई पल भर भावा वेशमा दूबी गया सवजन त्यातो नयन विकासीने भरी पुछे भगवन कितलो समय थयो औरे तातर बोल्या सध्य पौणा नव थया प्रभू घटिका यंद्रे अध्य चतुर दशीनो अमल हा पूरो थयो तो एम अमल अमावा स्यातनो शरू थयो तो एम जरा दिव्य शांती तणा जरता ताचो पास पौणा नव सुनता हा अब थुत जी एखास ओम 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 नो करीस पश्ट उच्चार पिंजर छोड़ी देहन गया हरीने द्वार धीमे धीमे ओमनो मन्द थयो उच्चार पुर्द्व गामी आत्मा थयो छने नला गीवार परधोन मीलित नेत्र थी दिव्य समाधी मार जाड़ी बिराज्या छे प्रभू एवी तेज नीचाए दीव्य देह पर लसल से मुख मंडल पर एम दीव्य तेज जड की रयूं सूर्य चंद्र समते दिव्य नयन थी नीकड़ी दिव्य जोती जो एक परम जोत मा जोते भड़ी गई हाचेक अलख कहे सुन शीष्यतूं गीता जीमा एम योगेश्वर श्री कुष्ण ए गायूं छे सप्रेम ओमेत एक आक्षरम ब्रम्ह व्याहरन मामनूस्मरन यह प्रयाति यजन्देहं सयाति परमांगतिन एक आक्षर हूं ब्रम्ह ने ओम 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 ए जबता छोड़े देहते पामे सदगतिते सवत बेहजार ने पचीस केरी साल कार तक वद अमास ने दिवस मंगलवार रात्रे पोना नव तनो थयो जा सुमार आर्य निवस स्थान मां हरी द्वार मोजार ओम ओम नो नाद हा थयो धिमेधिक्षीन सद गुरु रंग अवधूत जी थया ब्रम्हमालीन ओम ओम उच्चारिने परब्रम अवधूत परम धाम पहुची गया छोड़ी आजक जूट ओम कार नो दीव्यहा बंध थयो चार रती भाई तुरत अरे जोयू तेणी वार नाडी चालती बंध थयी रुदै थयू हा बंध पार्थिव देव अवधूत नो रयो दीव्यक बंध पंच महाभूतो मही पाँचे तत्वो एम अब धुत जीना देहना भड़ी गया हा तेम केम करी दाक्तर अरे कहे आनकरवात सुनता साथी जनपरे थाशे वज्र प्रपात छताए वास्त विकतारे केम करी छोडाए दाक्तरे अती दूख थी कयूं गया गुरुराए सुनता त्रने जान पर थायो वज्र नू घात विजली जाने तुटी पड़ी एवो थायो प्रपात मगज बहर मारी गयूं चारिव नू क्षण भर तन चेतन हराईने ठरी गयूं पल भर तन मन धन सर्वस्वहा जाने लुटायूं आज एम शुन्य मस्दक थै बेठा सवना राज द्रुस के द्रुस के रडी रया आख आसुना माय अध्वच मू की रखडता चाल्या गया गुरुराय अरे गुर्जर देशनों सव अव धुत परिवार। पुछ शे क्या छोड़यों तमें अम है या नो हार। क्या मुकी आव्यारे तमें अमारा तारण हार। योगी रत्न गुजरात नूं क्या खोयूं आवार। शू मोढूं बतलाव शू शोदई शू जवाब। अरे अरे आशू थयूं साजूं छे के ख्वाब। एम विचार करतारे बावरा धैये जार। डुस का शम्या शमायना वही अश्रु चोधार। अजान्या ए देश माँ चारे अजान्या जन। रुदय भरी भरी रडे अरे कोण दे आश्वासन। अलख कहे चारनी परिस्थिती नोएं। विचार करता रुदया कंपी उठे छेते। कोने आपे कोण हां है आधारन त्याय। एक बिजाना आसुहां पोछाना पोछाय। प्रथम स्वस्थ रति भाई थया करयो मन माँ विचार। कथड मन करी सत्यनू करवो रयो स्विकार। एम विचारी एमने आसु खाली एम। आसु लुची अन्यना बोल्या धी मेते। आ जाने लुटायू आज। एम शुन्य मस्दक थै बेठा सवना राज। द्रुस के द्रुस के रडी रया आख आसु ना माय। अध्वच मू की रखडता चाल्या गया गुरुराय। अरे गुर्जर देशनों सव अव धुत परिवार। पुछ शे क्या छोड़ों तमें अम है या नोहार। क्या मुकी आव्यारे तमें अमारा तारण हार। योगी रत्न गुजरात नूं क्या खोयूं आवार। शूं मोढूं बत लाव शूं शोदई शूं जवाब। अरे अरे आशूं थयूं साजूं छे के ख्वाब। एम विचार करतारे बावरा धैये जार। डुस का शम्या शमायना वहे अश्रु चोधार। अजान्या ए देश माँ चारे अजान्या जन। रुदय भरी भरी रडे अरे कोण दे आश्वासन। अलख कहे चारनी परिस्थिती नोएं। विचार करता रुदयां कंपी उठे छेतें। कोणे आपे कोण हां है आधारन त्याय। एग बिजाना आसुहां पोछाना पोछाय। प्रथम स्वस्थ रति भाई थयां करयो मन माँ विचार। कथण मन करी सत्यनू करवो रयो स्विकार। एम विचारी एमने आसु खाली एम। आसु लुचि अन्यना बोल्या धी में तेम। कथण करो है यू हवे करो सत्यस्विकार। शूकर वुआ गळ हवे एनो करो विचार। एम कहीने स्थान ना आर्य निवास नाम। प्यावस्था पक भाई जे अमृत लाल छे नाम। नीचे थी हाए मने जट बोला व्यात्याए। आवताज परिस्थिती पामी गया मनमाए। आश्वासन आपी कहिूं कठन राख जो मन। करवा लाग्या फोन पे कठन राखी मन। दिल ही थी बोला विया शुक्ल साहे बने जट। टेलेफोन नी रिंग हाँ फेरवता जट पट। अमतावाद श्रीवानिने वडोद रामातें। लोहाना बोडिंग विशे करयो फोन हातें। परमभक्त सद गुरुतना करजण नाद भूत। ठककर श्री राम लालनी फोन करीने तुर्त। कहिँ के नारेश्वरे खबर आप जो पत। मोदि काका जेतकी हरी द्वार आवे जट। शुक्ल सहे बेते पछी फोन करीनें। आकाशवानी दिल हीने खबर आपीत। समाचार आदूख भर्या भारत भर मातें। कर्या प्रसारित त्यारे वर्त्यों हाहाकार। आखाई गुजरात नूँ चाल्यों गयों आधा। तुटी पड़ी आकाश थी जाने विजली है। लोकों थैने बावरा एक मेकने तेम। पुछवाला ग्या जे सुन्यूं साची शुए वात। शुन्य मनस्क थै गया थयो वच्रनों घात। तोले तोला निकल्या जावा नारेश्वर। घर्मा के मुरेवाय जो जानी अशुब खबर। नारेश्वर माते समे शुबन्यू ते जान। सुनकार छवाई गयो स्थान बन्यू निश्प्राम। लिलोडवासी आपना सर्वदमन देशाय। हता विद्यार थी अने भणतारा रुदमाय। चालू रेडियो एकरी सुनता ता ते वार। त्या तो सुन्या एमनी दुखद समाचार। खबर करवा दोडियो लिलोड़ गयो ते वार। ब्रमलीन थया बापजी हरी द्वार मोजार। आभजाने तुटी पड्यू सुनता एवचन। दोड्या नारेश्वर भणी करता खोर रुदल। मोदी जी लखता हता एमना और रामाई। क्या तो एक जन हाफ तो दोड तो आव्यो त्याई। कहे वाला गयो मोदी ने अंतर अतिशय शोक। बापजी गया बापजी बोली मू की पोक। सुनता मोदी जी अरे थया स्तक्द पलभर। चक्कर आव्या ने पढ़्या भूमी परतत पाल। रेलिंग केरी पाईप जो ना झा लेली होत। मोदी काका पढ़त ने खुमई जाथै होत। त्या तो सायर लिलोड ना तोले तोला लोक। आवि गया नारेश्वरे रडता मू की पोक। अन्ते वासियो स्थान ना भेगा थया तेवार। एक मेकने वलगी ने रुदन करे अपार। नारेश्वर ना स्थान ना अवधुत ची तो प्राण। जता ए आ स्थान हां बनी गयू निश्प्राण। रोता रोता सर्वए मोदी जीने एम। केहवाला गया अरे तमे करीने फावेते। लावो पार्थीव देहने नारेश्वर मोजार। प्राण प्यारा अवधुत जी अम है आना हार। छेला छेला केमना करवा मुखदर्शन। ग्रामिण सवविन वीरयां बोली दीन वचन। शीर ते जैशुव में जोया विन हर द्वार। शूँ जोवाना नहीं मले अमने तारन हार। जेना तप्थी विश्वमा धन्य बनी गुजरात। छेला दर्शन रुशीतना शून ही करे गुजरात। खेली आ गुजरात ना लाखो जनो नानात। रुदै सिहासन धित अहा नारेश्वर नानात। अवधुत जीना शूँ नहीं अन्तिम दर्शन थाय। भाव भक्ति शूँ अमारा आजे निश्वर जाय। रदै हलावी नाखता आवावी नित वचन। सुनता मोदी जीतन। अती द्रवी गयु मन। डुस का खाता बोलिया आँख मासू साथ। गमे देम करीने लाविश आपडानात। तमे बधा भेका मली करचो अहीं पजन। जलदी लईने आवुचू आपणु तन मन धन। त्या तो वडोद राथ की टैकसी लई ततकाल। शीठ हिम्मत लालनी शाह जयनती लाल। आवि गया जो वेग थी मोदी जी ने एम। जोता चाती फाट अरे रडी उठ्या सव तेम। तेम रुदय कठन करी मोदी जी सत्वर। हरी द्वार जावा निकणी गया तत्पल। तोले तोला भक्तना मले मार्गमा एम। रडता चाती कूटता रंग वियो गे तेम। कठन काल जू राखी ने मोदी जी रेहाय। आश्वासन दई एम ने जट थाता विदाय। गामे गामनी भागोडे लोको थोके चोक। मोदी जी ने रोकता रडता पोके पोक। मोदी जी ने रोकी ने कहता सरवे एम। लावो अमारा नाथ ने करीने गमे तेम। तमे पाच्छा फरता सुधी अमे रही शू आय। अन्नो दगलै शू नहीं दर्शन कर्या सिवाय। आलोको ना भाव जोई मोदी बिगणी जाय। आवा भकतों ने कहो कैमनी राश कराय। मोदी जी कहता सरवने करो बधा भजन। खेचाय तंबजन थी आवशे तही भगवन। आवी पहुच्या वडोदरा पछी धरी विवेक। पंडितों बोलावी ने सभा भरी हाएक। पूचु विनम्र भावती पंडितों ने एम। प्रभूना पार्थिव देहने अही लवाय के केम। पोथा धोथा गोडवी बोल्या पंडितों वाण। अवधत जीए छोडियो गंगा तीरे प्राण। माटे गंगा तीरे जहा सर्वक्रिया उथाई। गंगा छोडिये मने बीजे ना लवाय। कहता ना घरनुव में कहिये शास्त्र प्रमाण। माटे गंगा छोडिने नालै जाशोवान। सूनी पंडित वाण है मोदी विचारे मन। मारे शुकर मुहवे आतो प्रश्न गहन। शास्त्रा ग्याओ लंगिने कोई क्रियाना थाई। अब गणिये जो शास्त्र तो प्रभुनु दिल दुभाई। पण पेला गुजरात ना भाविक भगतो एम। अन्नोदक छोडियने बजन करता तेम। हशे जोता राह अरे राखी नयन अधीर। इयो ना अंतर तणी शे सह वाशे पीर। भोला श्रथावान पे भगतो थशे निराश। शूंप अवधुत पर एम। नती हग कई खास। भले अभण ग्रामील पण अत्यंत श्रथावान। अवधुत पर ओवारी दे निजतन मनधन प्राण। एम निये श्रथातन। मोटु आलंबन। अवधुत जीना नहीं करे शूंप अन्तिम दर्शन। मूदी काका मन मही करी रया विचार। त्या तो एमना अंतरी थयो एक चमकार। वर्षों तक अवधूत जीये सेव्या रेवा तिर। रेवा मानी परिक्रमा करी धारी ने धिर। रेवा माना उचंगमा जब तप साधन। कर्या पती कठीन ने साधी समाधी ते। जेरे वाने काठडे नारेश्वर वेरान। आदरिने तप आकरा कर्यूं वे कुठ समाध। तेरे वाने अंतसमे अरे केम भूलाएं। भूले तो अब धूतनू दिव्यातमा दुभाई। गंगा माने अवधुते आप्याजो निजप्रान। रेवा मातने देह तो अरपन कर वो नितान। रेवा काठे तप कर्यूं मरण गंगा तत। ए उपती समरंगनू सारथक जीवन पट। मरण थवानू थै गयूं पवित्र गंगा तीर। संसकार अंतिम देहना करवा रेवातीर। मूदी जीना अंतरे चमक्यो आविचार। तुर्त प्रभूने लाववा की धोत्रढ निरधार। विमान द्वारा मूदी जी दिल्ली पहुचा जाए। हरी द्वार थी आवि गई टेक्षी ओ बेत्याए। सहसा जोईने टेक्षी पार्थिव देहनी साथ। विचार करता मूदी जी कोण लाव्यों गुरुनात। हूं तो हजी बोलो न थी आवि दिल्ली द्वार। प्रभुनों पार्थिव देह आ छोडे जो हरित्वार। प्रभु प्रेरित आबन्यूं मानी मोदी हैन। करे चार टर्डवी मान एक चालिस जणनूतें। देह मुकवा गुरुतनों पेटी बनावी खास। उश्पों परिमल थी भर्यां पाथरियां चोपास। प्रभु के रादेहने अती जीवत थी एम। मुक्यों ए पेटी मही सुगंधी द्रव्योतें। खूब लगाड्यां अंग पर लस लस तुम ए अंग। हम ना बोली उठशे जाने मारा रंग। एवी पवीत्र कायने लई उड्यूं विमान। जाणी आव्यूं स्वर्ग थी रंग माटे मान। उत्रियूं अमदावाद हा हवाय मत के जान। लाखो लोक भाहता स्वागत करवामान। अमदावादना श्रेश्थियों नगरजनों वडितें। वडि प्रधानों राज्यना उभाहतात्याएं। मोटा जे अधिकारियों अमलदार वळियें। स्वागत करवारंग नूं आव्याजो धरी प्रेम। पेटी माथी काढिने पार्थिव देहने ज्याय। शनगारेली त्रकमही पधरावता पछी त्याय। अवधुत जीना देहने दूर थि जोता माय। लाखो लोको रड़ी पड़्या दुसके दुसके त्याय। कंचन काया चमकती वदन तेज अंबार। अरधोन मीलित नेत्रहां करी रया चमकार। जाने सुता समाधिमा हमना जागश जान। लागे सवजो नारने रड़ती आखे मान। ट्रक पासे आवीने अमदा वादनी जेह। मुख्य व्यक्तियों नेवणी अधिकारियों तेह। प्रधानों ने श्रेष्ठियों धारी है ये प्रेम। फूल हार अरपन करे दीनी आखे ते। त्यार पछी ट्रक उपड़ी मारगे हारो हार। दर्शनार थी ओनी अहां लांबी लांबी कतार। खड़ी हती लांबे सुधी निज है आना हार। अव धुत जीने निरखवा आजे छेली वार। रस्ते गामे गामहा तोडे तोडा लोक। दर्शन करवा संतना वो भाथो के थोक। रात्रे अंधारू थता बतियो लईने एम। गामने पार। उपड़ी मारगे हारो हार। दर्शनार थी ओनी अहां लांबी लांबी कतार। खड़ी हती लांबे सुधी निज है आना हार। अव धुत जीने निरखवा आजे छेली वार। रस्ते गामे गामहा तोडे तोडा लोक। दर्शन करवा संतना वो भाथो के थोक। रात्रे अंधारू थता बतियो लईने एम। गामने पादर उभारया लोको सगळा तेम। गामने पादर रंगनी ट्रक आवता जाण। अव धुत जिन्तन नाद थी गगन गजावता मान। स्त्री पुरुष युवानने बालक वृत तमाम। उभाखना समय थी दर्शन करवा आम। पुरुषो आसु सारता बालको करे रुदन। स्त्री ओ छाती फाटवा खुब करे क्रंदन। अमदावाद थी ते अहा नारेश्वर सुधियें। जेटला गामो आवता ते गामो माते। अवधुत जीना दर्शने तोडे तोडा लोक। भागोडे भेगा थता घरी रुदय माशोग। नारेश्वर मा आविया रात पड़ी गई त्याए। हजारो लोको राह जोई बेठाह ताहा आय। गूफा केरे ओटले पधराव्यों शुभदेः। के सरस्नान करावता शोभी रयों वरदेः। कराववा प्रभुना देहने छेलू रेवास्तान। वक्तो रेवा लई गया शिबी का मही भगवान। रेवा ए निजपूत्रनों जोई पार्थिव देह। रणती आखे कयूं हशे मुझने दीधो छेह। आवूं छूं कही ने गयों करवा गंखास्नान। निश्चे तन्थै आवियों दै गंगाने प्रान। पार्थिव तारूं खोडियूं लावियों मारी पास। साचे कहूं अब धूत कैं करी मने निराश। एम कही रेवा जीए नीज सपुतने एम। उपा लंब आप्यों हशे बिनी आखे एम। रेवा जलना स्पर्श थी अवधुत जीनों देः। जाणे जेतन वन्त थै बोलेनी संदेः। कोप न करशो मुझ परे है नर्म दामात। वन्दन करू हूँ तुझ पादमा सांभलो मारी वात। गंगा मने पुकारती करवाने त्या स्नान। स्नान कर्यों उपकृत थयों दीधू प्राण नूदान। तारा जल अमरूत थी पोशायो मुझ देह। तारूतने अरपन करू ए माशानों छे। वडी स्कूल आदेह थी आजे अत्रश्य थैश। सुक्ष्मरूबे तुझी काठेडे अखंद किन्तु रहीश। जा सुधी पृत्वी पटे वहशे तारा जल। जा सुधी नारेश्वरे रहीश हूनिश्चल। सुनी वचन अवधूतना रीच्या रिवामात। प्रसन थै खड़ खड़ वयां करता हर ओमनाद। स्नान करावी देहने लाव्या स्थान मुझार। चंदन काष्ट तनी अहां जीता हती तयार। सुखड केरा सोल मन काष्ट गोठ वीयें। पुष्कड गुगल कापूर आ भिळवीयें आतें। गवमातानू पवित्रहा शुद्ध द्रूत अपार। विजा सुगंधित द्रव्यहा नाख्या अपरंपार। अवधुत नाशुभ देहने दिव्यचिता मोझार। सुवडा व्योरे त्याहरे भक्तो रण्या पार। जगनाता रण हार ने दिव्यचिता माहाम। चता सुतेला जोहिने भक्तो हार्या हार। दिव्यच देह अवधूत नों दर्शन थी दुख जाय। तेने भर खिजशे अरे अगनी पलक माहाय। दिव्यतेज थी जबक्ती कंचन जेवी काय। भड़ भड़ बलशे अगनी मां केम करी जोवाय। स्त्रीयो पुरुषो बाड को रडता छाती फाट। मानव महरा मण अहां छल क्यों आज अफाट। अति पमित्र विप्रचे करमठने विद्वान। गनाता सकल शास्त्रना अलवनी दादा जार। तेमना शुभ हस्ते अहां थयो अगनी संस्कार। पावक ज्वाणाओ अहां प्रगटी अपरंपार। अगनी पन पावन थया स्परशी अवधुत देह। भडभड शब्दे अगनी ये प्रगट करयो निचिसने। चारी गम अगनी तड़ी ज्वाणाओ लहराय। त्या तो शिश्य कहूतनी अच्रज एक सर जाए। चीता भडभड बड़ी रही या तो एका पेक। अवधुत जीनो वाम हस्त उचो थयो हाँ छेक। पीचे थी उचो थयी अर्थ चंद्र आकार। डाबे थी जमणी तरफ हस्त थयो पसार। आशिश देता हो युतेम धी में थयो पसार। पूरो करी गोलार्थ पड़यो चिता मोजार। उचो थये लो हस्त हाँ जोता तेडी वार। हजारो भक्तो एकर्यो भाव भर्यो जीतकार। अवधुत चिंतन नाद थी गाजी उठ्यू गगन। छेला आशिश भक्त ने आपे रुक मारतन। ठेठ्य ब्राम्हमु हुर्त सुधी चिता बढ़ीने शांत। ठाती ना जोत्या सुधी खस्यान लोक नितांत। बीजे दिन सवार मां शेश अस्थि हाजेह। जीवटे एकत्रित करी रेवाजी मां एह। पधराव्या बहुभाव थी करी रंग जयकार। अस्थि विसर जन जोकर्यां भक्तो ए निर्धार। एम सद गुरू रंग हा स्थूल देहति आय। पृत्वीति अद्रश थया विलीन ब्रह्म निमाय। सुक्ष्म देहे विचरतां कर्षे जग कल्याण। अनन्त सुखनी विश्वमां करता रैशे लहां। परब्रम्ह अवधूतने केवा जन्म मरं। उत्थरवा जगनी जुओ थयू हतु अवतरं। संतों ने पन शरीर नी मर्यादा तो होई। कून धर्म पन देहना वोगवाना होई। दूल शरीर अवधूतनू हतों जया सुधी एं। जया सुधी तो शरीर नी मर्यादा मातें। रहिने श्री अवधूत जी विच्रिया शुष्ठी माय। शरीर पड़ता थैं गया अमर्यादित आय। एक रूप मटी हवे थया अनन्त रूप। घट खट माव्यादी अहा धारे रूप नूप। व्यष्टी मटी समष्टी माव्यापी गया अवधूत। सरवान्तर माव्यापी ने लीला करे अदबूत। आसो लूच्या थैकना दैने आश्वासन। खराबे चढेला कैकना सफळ कर्या जीवन। ना बोल्या मुक्ती बहु ना राख्यू बहु मोन। ना भट क्या ना स्थिर रह्या नहीं बुहद नहीं गोन। घोर अग्ण्या अंधार मा विध्युत सम्चमकार। करी कैकनी नावने उतारी भवपार। रग्त टपकता धाव हा रुजव्या कैक पार। दिल दाज्या ना रुदय मा कर्यो शांती संचार। ग्ण्यान रश्मी फैकी अहा कैना रुदय कमर। विक्साव्या ने कैक रे अबड की धा सबर। कैक गुलाबोंने अहा हसाव्या खर-खरात। कैक बुलबुलोंने अरे रडाव्या छाती भात। ओम्गुरु ओम्गुरु अब धूता तुहियों तुहियों श्रीदर्ता। जोडी भरी भरी प्रेमनों खजानों लख लूट। लूटाव्यों खुल्ना दिले लूटवु होयते लूट। कैक कंकर ने अहा बनावीने शंकर। पूजाव्या अजगत मा महलो बहु मन भर। कैक शंकर ने वड़ी बनावीने कंकर। रस्ते रज़ताई थया खाई रया ठोकर। ना लाव्यों कै साथने ना लिधू लगार। ना लई गयो साथने आप्यू अपरम पार। एम पृत्विना पाटले आव्यों जो अवधूत। ज्ञान भक्ति भागी रथी वहावा दिव्याद भूत। संतप्द आसंसार ने आपी शांतिय अपार। स्वयम स्वधाम पधारिया निमित करी हरित्मार। स्थोल शरीरे गया प्रभूपण सुक्ष्म देहे आम। यूगो ना यूगो रहे ना रेश्वर ने धाम। शुंकाउं हू रंगनी लीला अपरम पार। आतो मात्र कयोतने यत किंचित कैसार। सिंधु सम अवधूतनी लीला ती अगाध। ए माधी कई बिंदुनों लिधो अरे आस्वाध। मधुनू एकज बिंदु जो मुखमा मुखिये एम। आखु मोडू तो अहा मदुर थै जाय तेम। रंग लीला मृतनी अहा लीलाए काद त्याय। जीवन मही उतारता धन्य जीवन थाय। दैन्य हारिनी आकथा सर्व सोख्य देनार। पढ़ता सुनता ना रहे दूख शोक लगार। ओंगुरु ओंगुरु अमधूता तुहियों तुहियों स्रीदर्ता। पारायन करता हा सब्त दीन परियन्त। धन धान्य धलक वधे पामे सुख अनन्त। रोग दोग दूर थायने भागे सर्व अरिष्ट। ग्रह बाधा दूर थायने पामे वर्द वरिष्ट। शरीर सुन्दर तावधे तनमन थाय सशत। ग्ञान भक्ति वाधे घणी बने प्रभूनों भत। आथी अदखुशू कहूं सामवल शिष्य सुजान। रंग लिला मृत दीव्या दे मुड़ दाने प्रान। एम कहीने अलख जी जोडी बनने पान। अब धुतने वंदी रया बंध करीने वान। बंध थता श्री अलख नो दीव्यवानी प्रभा। शिष्य निरंजन जागिने गोल्यो वाप्रभुवा। अलख जीना चरणमा वंदी वारंवार। गोल्यो शीरीते प्रभु व्यक्त करूँ आभार। रंग लिला मृत गाईने पुनित करो आपाल। शीरते उपकार नो बदलो वालु दयाल। तन बालीने भस्म करूँ अंग धरो जो भभूत। शरीर आसन पातरू बैसो जो मुनिसूत। चर्म उतारी शरीर थी बनाओ पाद त्राण। चर्ने जो धारन करो ओमम जीवन प्राण। गद गद कंठे महा वदे निरंजन बाण। रुतक्न ताथी आखमा वहती अश्रुनी धार। त्या तो दीव्य अलाख जी पाता अंतर थान। अग्नति मीर थी काठीने करेशेश्य सावधान। रंगे आपी प्रेरिना लखावनारो रंग। रंग चरण माहर विने बालक थाय श्रिरंग। इति श्री रंग पादार विंग मिलिंद चुनी लाल बालगो विंदो पाध्याय रचिते। श्री रंग लिलाम्रुते अलख निरंजन सम्वादे। महा निर्वान गमनम नाम एक सप्ततीतमो ध्याय। झाल के लोख बालगों झाल का शेम आड़ झाले सव्याद की ओिने बालगो भादे। झाले सम्वादों